Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 24 का आपका जो बचा हुआ भाग है, ठीक है। ये डाई रंजक हम पढ़ रहे हैं, तो रंजक में आपको छः सात रंजक दे रखे हैं, ठीक है, लगभग। तो उनमें एक एक करके हम पढ़ रहे हैं। अब तक हमने सी तक पढ़ लिया है, ठीक है, ए बी और सी। अब हम बात करेंगे डी का, ठीक है, जो कि आपका है क्रिस्टल वायोलेट। क्या है आपका? क्रिस्टल वायोलेट एक डाई है आपका, क्या है? डाई या रंजक। इसका सिंथेसिस सिंथेसिस कैसे होता है, इसका संश्लेषण कैसे होता है, या किस तरह से इसको बनाया जाता है, इसके यूज क्या है, ये हमसे पूछा गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो आपका क्रिस्टल वायलेट होता है इसका निर्माण कैसे होता है। कह रहा है इसका रासायनिक नाम क्या होता है, हेक्सामेथिलीन पैराफुक्सिन या हेक्सामेथिल पैरारोस एनिलीन हाइड्रोक्लोराइड। क्या है भाई, नाम थोड़ा इसका बड़ा है, आड़ा तिरछा है, याद रखना है। हेक्सामेथिलीन क्या है भाई इसका नाम, क्रिस्टल वायलेट जो कि एक डाई है, इसका रासायनिक नाम क्या है आपका, हेक्सामेथिलीन पैराफुक्सिन, ठीक है, हेक्सामेथिलीन पैराफुक्सिन, या इसको कहते हैं हेक्सामेथिल पैरारो पैरारो रोस एनिलीन या हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है। या तो आपने ये पूरा नाम याद रखना है, ठीक है, या आपने ये याद रखना है, ठीक है, हेक्सामेथिलीन पैराफुक्सिन। तो आपको यही याद रखना कि हेक्सामेथिलीन पैराफुक्सिन, ठीक है, क्या है ये आपका क्रिस्टल वायलेट है जिसका नाम है, ठीक है। इसे मिश्लर कीटोन को POCl3 अथवा SOCl2 की उपस्थिति में डाईमेथिल एनिलीन के साथ गर्म करा करके बनाया जाता है। किसके साथ में? कह रहा है इसको मिश्लर कीटोन, क्या होगा आपका, एक कोई मिश्लर कीटोन होगा जिसको हमने क्या करना है, POCl3 या SOCl2 की उपस्थिति में डाईमेथिल एनिलीन के साथ में गर्म करके बनाना है। किसको? क्रिस्टल वायलेट को, ठीक है। तो इन दोनों को हम गर्म करते हैं, किसको? डाईमेथिल एनिलीन होगा आपका एक, और एक क्या होगा, मिश्लर कीटोन होगा, ठीक है। क्या होगा, डाईमेथिल ईथर और मिश्लर कीटोन। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये आपका दे रखा है डाईमेथिल एनिलीन, क्या है आपका ये डाईमेथिल एनिलीन, कुछ इस तरह से, ठीक है। बेंजीन रिंग है आपकी और इससे क्या लगा हुआ है, नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन से आपके दो सी एच थ्री ग्रुप जो है इस तरह से लगे हुए हैं, इसको कुछ इस तरह से लिख दिया है, ठीक है। तो हो जाएगा डाईमेथिल एमिलीन, टी एनिलीन हो गया डाईमेथिल एनिलीन की रिएक्शन हमने किसके साथ में करनी है, या तो आप P C P O C L three के साथ कर दो या S O C L two के साथ में कर दो, ठीक है। तो P O C L three के साथ में जब आप इसकी रिएक्शन करोगे तो क्या हो जाएगा, डाईमेथिल एनिलीन प्लस इससे क्या लग जाएगा आपका एक दूसरा, ठीक है, एक दूसरा और आपका इसी तरह का ग्रुप, ठीक है, इसी तरह का आपका एक दूसरा ग्रुप और इससे जाके लग जाएगा, ठीक है। क्या है ये, डाईमेथिल एनिलीन। तो यहाँ पर क्या हो जाएंगे भी, इसके तीन मॉलिक्यूल जो है आपके हो जाएंगे, ठीक है, डाईमेथिल तो ये जो आपका बनेगा, ठीक है, ये जो आपका बनेगा ये होता है आपका मिसलर कीटोन। क्या होता है आपका मिसलर कीटोन। यहाँ से क्या मिला है आपको, मिसलर कीटोन। अब मिसलर कीटोन की रिएक्शन किससे करनी है आपको, डाईमेथिल एमीन से, ठीक है, डाईमेथिल एमीन के साथ में, किसकी उपस्थिति में, POCl3 या SOCl2 के साथ में। जब डाईमिसलर और आपका क्या है, डाईमेथिल एनिलीन है, इसकी रिएक्शन जब हम करते हैं तो हमें क्या मिलता है, ये वाला मॉलिक्यूल जो है आपको देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कि दो बेंजीन रिंग आपके ये लगे हुए हैं, ठीक है। और क्या होगा, एक जो आपका ये दे रखा है, ये वाला भी पूरा आपका क्या है, डाईमेथिल एनिलीन। तो यहाँ पर इसका जो हाइड्रोजन होगा, ये हाइड्रोजन भी ऑक्सीजन के साथ में क्या कर लेगा, यहाँ पर OH बना लेगा और इस वाले कार्बन से ये वाला कार्बन आपका अटैच हो जाएगा, ठीक है। कार्बन क्या हो जाएगा, ये वाला कार्बन आपका यहाँ अटैच हो गया और इस वाले इस वाले बेंजीन से जो लगा हुआ आपका हाइड्रोजन था ये वाला, ये आपका OH ऑक्सीजन के साथ में क्या बना लेगा, OH ग्रुप बना लेगा, ठीक है। तो अब आपके कितने हो गए, तीन बेंजीन रिंग इस पे लगी हुई है, वन टू थ्री, ठीक है। कितने, तीन बेंजीन रिंग अब आपके जो है इस पे लगे हुए हैं। अब हमने क्या करना है, उसके बाद कहानी आपकी इधर से आती है, ठीक है। इसके बाद ये आपका मिल गया क्रिस्टल वायलेट कलर का होगा। इसके बाद अब आपने यहाँ पर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, POCl3, ठीक है, किसके साथ में, अगेन POCl3 के साथ में इसकी रिएक्शन कर देनी है। तो क्या होगा भाई, POCl3 की अगर रिएक्शन करोगे आप तो होगा क्या, यहाँ पर, ठीक है, किसी एक जगह क्या होगा आपका Cl जुड़ जाएगा, ठीक है, किसी एक मेथिल के साथ में आपका Cl जो है यहाँ से जाके जुड़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या लग गया भाई, यहाँ पर आपका लग जाएगा Cl, क्या लग जाएगा आपका Cl लग जाएगा। Cl लगेगा तो इस पर कैसा आ जाएगा, प्लस का, क्योंकि अब नाइट्रोजन के पास में कितने आइटम हो गए, चार आइटम हो गए। भाई पहले कितने थे, पहले मान लो क्या था नाइट्रोजन और दो आपके क्या थे CH3 और एक CH3। अब क्या लग गया, एक इस पे Cl भी लग गया, तो क्या हो जाएगा इस पे प्लस का जो है चार्ज लग जाएगा, ठीक है, किस पे, नाइट्रोजन पे, और इस पे पार्शली निगेटिव रहेगा, ठीक है। अब ये बन गया आपका, कब बन गया, जब हमने POCl3 की रिएक्शन कर दी थी, ठीक है, POCl3 की रिएक्शन कर दी थी। और यहाँ पर जो आपका OH ग्रुप लगा हुआ था, ठीक है, यहाँ पर जो आपका ये OH ग्रुप लगा हुआ है, ये वाला OH ग्रुप, ये वाला OH ग्रुप आपका H2O की फॉर्म में जो है बाहर चला जाएगा, ठीक है, ये OH ग्रुप आपका जो है बाहर निकल जाएगा और ये वाला बॉन्ड भी आपका इसका जो है टूट जाएगा, ठीक है। तो ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा और वहां से आपका OH बाहर निकल जाएगा। जब यहाँ से बाहर निकलेगा तो इस पर इसका इसके बीच में क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो इस कार्बन के बीच में क्या हो गया भाई, डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। इनके बीच में क्या बन गया, डबल बॉन्ड। जब यहाँ पर डबल बॉन्ड बनेगा तो यहाँ का हाइड्रोजन भी तो हटेगा। जब डबल बॉन्ड बनेगा यहाँ का तो यहाँ पर लगा हुआ कार्बन पे क्या होगा भाई, हाइड्रोजन आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ इस तरह से H2O आपका बाहर निकल जाएगा और ये दो है जो है एक आपका डाईमेथिल एनिलीन आपका एक बाहर हो जाएगा और दो आपके जो है डाईमेथिल एनिलीन और क्लोराइड, ठीक है, ये आपके आपस में जुड़े रहेंगे। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपकी मतलब क्या हो गया, अब हमारे पास दो सेम मॉलिक्यूल हैं। ये जो मॉलिक्यूल हैं आपके, ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों आपके सेम मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, कैसे हैं आपके सेम मॉलिक्यूल हैं। तो इन दोनों की रिएक्शन हमने क्या कर देनी है, प्लस आपका सी ओ सी एल टू, ठीक है, किसके साथ में, सी ओ सी एल टू के साथ में जब आप इसकी रिएक्शन कर दोगे, किसकी, मैथिलीन और डाई एमीन की, ठीक है, ये क्या है आपका मैथिलीन डाई एमीन है, लेकिन कितने मॉलिक्यूल हैं इसके, दो मॉलिक्यूल हैं यहाँ पर, ठीक है, जैसे ये थे आपके पास, तो दो मॉलिक्यूल मैथिलीन डाई एमीन के जब रिएक्शन करेंगे सी ओ सी एल टू के साथ में तो क्या हो जाएगा, तो इसके बीच में जो आपका कार्बन था वहां पर क्या आ जाएगा आपका कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, क्या आ जाएगा कार्बन डबल बॉन्ड आपका ऑक्सीजन वहां पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये फिर से आपका क्या बन जाएगा, मिशलर कीटोन बन जाएगा, क्या बन जाएगा, मिशलर कीटोन बन जाएगा, ठीक। अब मिशलर कीटोन का क्या करना है, मिशलर कीटोन की रिएक्शन दोबारा से फर्दर हमें डाईमेथिल एनिलीन के साथ डी एम ए के साथ में P O C L three की उपस्थिति में करा देनी है, ठीक है। जो मिशलर कीटोन है उसकी रिएक्शन दोबारा से हमें डाईमेथिल एमिलिन एनिलीन के साथ में P O C L three की उपस्थिति में करा देनी है। तो क्या बनेगा, यानी कि ये वाला जो आपका डाईमेथिल एनिलीन है ये आपका दोबारा से जाकर इस वाले कार्बन से लग जाएगा, ठीक है, इस वाले कार्बन से आपका दोबारा से जाकर ये अटैक हो, अटैच हो जाएगा और क्या बना लेगा, यानी कि तीन बेंजीन रिंग, यानी कि तीन आपके डाईमेथिल एनिलीन जो है इससे लग जाएंगे, दो और एक आपका ये, ठीक। तो ये जो है एक आपका एनिलीन, दूसरा एनिलीन और आपका ये तीसरा एनिलीन, ठीक है। तो कितने एनिलीन हो गए आपके, तीन। और यहाँ से जो आपका Cl है ये क्या करेगा, Cl माइनस को कहाँ देगा, किसी एक एनिलीन के मेथिलीन ग्रुप से ये जुड़ जाएगा जाके, ठीक है। यहाँ सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड नहीं है। और जो है नाइट्रोजन पे क्या आ जाएगा आपका प्लस का चार्ज आ जाएगा, जैसे कि अभी ऊपर आया था, ठीक है। ये प्लस का चार्ज Cl जुड़ने से आंशिक प्लस का चार्ज आ गया और आंशिक Cl पे भी आपका माइनस का चार्ज है, ठीक है। तो ये जो आपका बनेगा ये क्या होगा आपका क्रिस्टल वायलेट रंग का होगा। कैसा होगा आपका, क्रिस्टल वायलेट कलर का होगा, ठीक है। कह रहा है इसका दुर्बल अम्लीय विलयन बैंगनी है, इसका दुर्बल अम्लीय विलयन यानी कि जो कमजोर अम्ल है उसमें अगर हम डालोगे डालेंगे तो कैसा होगा, बैंगनी रंग का होगा। तथा प्रबल अम्लीय विलयन कैसा है, हरा है। जो स्ट्रांग एसिड सॉल्यूशन है वो कैसा होगा आपका, ग्रीन होगा, ठीक है, ग्रीन। तो याद रहेगा ना, जो आपका वीक होगा, वीक एसिड सॉल्यूशन वो कैसा होगा आपका, बैंगनी होगा। कैसा होगा आपका, बैंगनी होगा। और जबकि स्ट्रांग एसिड सॉल्यूशन होगा वो आपका कैसा होगा, वो आपका हो जाएगा हरा, ठीक है। तो ये याद रखना है, ठीक है। इसका जो वीक एसिडिक सॉल्यूशन होगा वो कैसा होगा, बैंगनी। स्ट्रांग एसिडिक सॉल्यूशन होगा वो कैसा होगा, हरा होगा, ठीक है। तथा।
इसका बहुत प्रबल विलयन पीला होता है और बहुत ही ज़्यादा प्रबल, ठीक है, मोस्ट स्ट्रॉन्ग प्रबल विलयन कैसा होगा, वो आपका येलो कलर का होगा। इन रंग परिवर्तनों को निम्नानुसार दर्शाया जाता है। इनमें जो रंग परिवर्तन आपको देखने को मिल रहा है, बैंगनी, हरा और पीला, ये सभी क्या है, रंग परिवर्तित हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं, ठीक है। वीक में क्या होगा और आपका स्ट्रॉन्ग में क्या होगा और मोर स्ट्रॉन्ग में क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर रंग परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। जो वीक एसिड होगा उसका, उसमें कलर कुछ और होगा, जो मोस्ट स्ट्रॉन्ग होगा उसमें कुछ और होगा। क्यों हो रहा है, ठीक है। रंग परिवर्तन को निम्न अनुसार दर्शाया जा सकता है। तो किस तरह से इनको दर्शाया जा सकता है, सबसे पहले बात करते हैं, कह रहा है दुर्बल अम्लीय विलयन। क्या है आपका दुर्बल अम्लीय विलयन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, इसमें जो आपका क्रिस्टल वायलेट है ये आपका क्या है, ये आपका कुछ इस तरह से जो है यहाँ तक बना हुआ है, ठीक है। क्या है आपका क्रिस्टल वायोलेट यहाँ तक, और यहाँ पर क्या लगा हुआ था, यहाँ पर आपका क्या लगा हुआ था, सी एल माइनस का लगा हुआ था, ठीक है। क्या लगा हुआ था आपका, सी एल माइनस का लगा हुआ था। फिर इसकी रिएक्शन दोबारा से कर दो, ठीक है। इससे फिर से क्या ले लो, फिर से हमने ले लिया, ठीक है, दो मॉलिक्यूल ले लिए किसके, डाई मिथिल एनिलीन के, ठीक है। डाई मिथाइल एनिलीन के हमने दो मॉलिक्यूल ले लिए हैं, ठीक है। डाई मिथाइल एनिलीन है जिसके हमने कितने मॉलिक्यूल ले लिए हैं, दो मॉलिक्यूल ले लिए हैं, ठीक है। कह रहा स्लाइटली चेंज पर चेंज आयन पर्पल। अब क्या होगा, ये धीरे धीरे यानी कि बहुत कम परिवर्तन होगा किसमें, पर्पल में, ठीक है। फर्स्ट की बात कर रहा है। इसके बाद अति प्रबल अम्लीय विलयन की अगर हम बात करें तो अति प्रबल अम्लीय विलयन में क्या हो जाएगा आपका जो है स्ट्रक्चर जो है आपका कुछ इस तरह का रहेगा, ठीक है। अति विलयन में, तो अति विलयन में आपका कलर कैसा था, येलो था। कैसा था आपका, येलो। स्ट्रक्चर कैसा होगा अभी, कुछ इस तरह का, ठीक है। इस वाले नाइट्रोजन पे पॉजिटिव आ जाएगा और यहाँ पर स्लाइटली क्या लगा रहा होगा, क्लोरीन। इस पे पॉजिटिव आएगा तो यहाँ पर भी आपका क्लोरीन लगा रहा होगा, इस पे पॉजिटिव आएगा तो यहाँ पर भी आपका क्लोरीन लगा रहा होगा, ठीक है। कब बात कर रहा है अति प्रबल अम्लीय विलयन की। प्रबल अम्लीय विलयन में जो आपका कांगो रेड क्या करता है, येलो कलर में चेंज हो जाता है। प्रबल अम्ल की अगर हम बात करें, ठीक है, प्रबल अम्ल विलयन की अगर हम बात करें तो इसमें कह रहा है डब्ल्यू चेंज्ड आयन ग्रीन। अब इसमें क्या होगा, जो आपका प्रबल होगा उसमें कैसा हो जाएगा आपका ग्रीन, हरे रंग का हो जाएगा, ठीक है। कैसा हो जाएगा, हरे रंग का हो जाएगा। तो उसमें आपका स्ट्रक्चर क्या होगा, कुछ ये वाला स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। क्या होगा, methylene di di methyl amine. क्या होगा आपका, डाई मिथाइल एमीन। तो ये तो थी आपके तीनों संरचनाएं, ठीक है, तीनों स्ट्रक्चर। कब था आपका दुर्बल अम्लीय क्षार में, और क्या था आपका प्रबल, और फिर क्या था आपका अति प्रबल, ठीक है। तो दुर्बल में क्या था आपका रंग, दुर्बल में रंग कैसा था आपका बैंगनी, ठीक है। प्रबल में क्या था आपका हरा, और स्ट्रॉन्ग यानी कि मोस्ट।
स्ट्रॉन्ग में ऐसा आपका रंग कैसा था? येलो रंग का था, ठीक है। कॉन्गो रेड की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो इसके कुछ यूज है। इसका उपयोग सिल्क, ऊन तथा टैमिन मॉडरेंट कॉटन को नीला रंगने में किया जाता है। किसमें किया जाता है? सिल्क को रंगने में, ऊन को रंगने में, और आपका टैमिन मॉर्डेंट कॉटन को नीला रंगने में इसका उपयोग किया जाता है। लेकिन यह रंग का पक्का नहीं होता है, इसका जो रंग होता है वो पक्का नहीं होता है, ठीक है, आसानी से छूट सकता है जब एसिड के संपर्क में आएगा या हम उसको साबुन या पानी से धुलेंगे। प्रकाश द्वारा हल्का हो जाता है, ठीक है, और प्रकाश द्वारा भी इसका रंग जो है डल हो जाता है, भद्दा हो जाता है, ठीक है। तो ये जो कांगो रेड है ये इसके यूज है और किस तरह से इसको बनाया जाता है और किस किस मीडियम में, ठीक है। दुर्बल अम्लीय में इसका कलर कैसा होगा, अति प्रबल में कैसा होगा और प्रबल अम्लीय विलयन में इसका कलर कैसा होगा, ये सब हमने जाना था, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.